Hello friends, welcome back to my channel. मैं dr.Priyanka Yadav और आज हम बात करने वाले हैं PCOD के बारे में। PCOD एक ऐसी जटिल समस्या है जिसका समाधान बहुत ही लंबे टाइम तक आपकी ट्रीटमेंट चलने के बावजूद आपको नहीं मिल रहा है। पीरियड इरेगुलर है आपके, हार्मोनल इम्बेलेंस है जिसके चलते आपके बहुत सारे सिम्टम्स आते हैं, जैसे आपको अनवांटेड हेयर निकल आते हैं, यहाँ पे चिन पे, चिक पे, अपर लिप्स पे अनवांटेड हेयर हो, पिंपल निकल आते हैं, बैक पे, पेट पे, फेस पे पिंपल हो रहे हो, आपके बाल बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं जो कोई भी शैम्पू या कंडीशनर बदलने से भी ठीक नहीं हो रहा है, मूड स्विंग बहुत ज़्यादा हो रहा है, गुस्सा बहुत ज़्यादा हो रहा है, वजन तेज़ी से बढ़ रहा है जो कम होने का नाम नहीं ले रहा है। आप diet फॉलो कर रहे हैं, exercise भी कर रहे हैं, लेकिन आपका वेट है जो जल्दी से कम नहीं होगा, बहुत ही धीरे धीरे कम होगा। और हाँ, थोड़ा सा भी आप वहाँ पर diet exercise बंद करेंगे उतना ही तेज़ी से वो बढ़ भी जाएगा। यदि आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो ओव्यूलेशन अच्छे से नहीं होगा, फॉलिकल की साइज़ नहीं बनेगी, फॉलिकल अपने आप रप्चर नहीं होगा और बिना ओव्यूलेशन के तो प्रेगनेंसी रुकने में भी दिक्कत आएगी। तो ये सारे PCOD के सिम्टम है जिससे निजात पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा पेनफुल हो जाती है क्योंकि आपको बहुत सारी चीज़ें फॉलो करनी पड़ती है लेकिन रिजल्ट मिलता नहीं है। तो यहाँ पर हम आपके लिए कुछ ऐसी चीज़ें आज लेकर आए हैं जिससे आपकी PCOD बहुत ही जल्दी से एक या दो महीने में रिकवर हो सकती है। diet आपको स्पेसिफिक बताएंगे, फुल डे diet प्लान देंगे जिससे आपको वहाँ पर PCOD को कम बैक करने में हेल्प मिल जाए। exercise कौन-कौन सी आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है वो भी हम बताएंगे। और यदि आप मेडिसिन्स लेना चाहते हैं तो कौन सी मेडिसिन्स आप ले सकते हैं, सप्लीमेंट्स कौन सा ले सकते हैं, वो सारी बातों का डिस्कशन इस वीडियो में हम करने वाले हैं फ्रेंड, तो आखिरी तक जुड़े रहिएगा। यहाँ पर आपके लिए बहुत ही सारे वीडियोस हम लाते रहते हैं, तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं PCOD को खत्म करने के लिए आपको कौन से तीन इजी स्टेप फॉलो करने हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि आपको PCOD है या नहीं, वो कंफर्म आप कैसे करेंगे। यदि आपको हमने आगे बताया उसमें से एक भी सिम्टम दिख रहा है, जैसे आपके पीरियड इरेगुलर है या फिर आपको प्रेगनेंसी रुकने में दिक्कत आती है या अनवांटेड हेयर है या फिर पिंपल है या गुस्सा ज़्यादा आता है, मूड स्विंग होता है, वेट गेन होता जा रहा है, इसमें से कोई भी एक सिम्टम दिखता है तो भी आप अल्ट्रासाउंड करा के पता कर सकते हैं आपको PCOD है या नहीं। आप ब्लड टेस्ट से भी पता कर सकते हैं। ब्लड टेस्ट में आपको AMH टेस्ट करवाना चाहिए, FSH, LH और प्रोलैक्टिन का टेस्ट करवा लेना चाहिए, जिससे आपको पता चल सकता है आपको PCOD है या नहीं। और यदि है तो कितने ग्रेड की है वो आप अपने ब्लड टेस्ट AMH के ऊपर से जान सकते हैं। जितना AMH हाई उतना रिकवरी रेट वहाँ पे स्लो, बाकी सारे सिम्टम भी ज़्यादा और प्रेगनेंसी रुकने में भी दिक्कत। तो AMH आपका नॉर्मल कितना होना चाहिए, दूसरा क्वेश्चन आता है। नॉर्मल AMH होना चाहिए तीन से चार के बीच में। तीन से चार के बीच में AMH आपका हो तो प्रेगनेंसी रुकने में कोई दिक्कत नहीं आती है, लेकिन उससे ज़्यादा हो छः, आठ, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस तक AMH हमने देखा है। जितना AMH ज़्यादा उतना आपको वहाँ पर टाइम ज़्यादा लगेगा, दो महीना तीन महीना। रिकवरी कितनी तेज़ी से होगी वो आपके AMH के ऊपर वहाँ पर डिपेंड करता है।
तो आप अपने इतने ब्लड टेस्ट और अल्ट्रासाउंड से पहले तो PCOD है या नहीं वो कंफर्म कीजिए, क्योंकि हार्मोनल इम्बैलेंस के सिम्टम होना यानी कि PCOD ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो ट्रीटमेंट स्टार्ट करने से पहले PCOD है या नहीं वो कंफर्म करना ज़रूरी है। दूसरा स्टेप आता है कि चलिए आपका कंफर्म हो गया है कि आपको PCOD है, ब्लड टेस्ट में आया है, अल्ट्रासाउंड में आया और सिम्टम भी सारे के सारे हैं, तो आपको क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर तीन ईजी स्टेप आपको हम बता रहे हैं, वो फॉलो करेंगे तो आपके जो पीरियड इरेगुलर है वो within two to three months normal हो जाएंगे, फिर हर महीने मंथली साइकिल आपकी आने लगेगी। वहाँ पर यदि आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो दो तीन महीने में प्रेगनेंसी भी रुक जाएगी। तो यहाँ पर वो तीन इजी स्टेप कौन से, तो इसमें सबसे पहला स्टेप आता है diet. diet में आप कौन कौन से चेंजेस करेंगे, बहुत सारे PCOD डेली diet आपको मिल जाएंगे यूट्यूब चैनल पे, लेकिन वो फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। तो शॉर्ट एंड स्वीट आपको क्या करना है यहाँ पर, तो diet में सबसे पहले आपको फॉलो करना है सुबह में उठते ही आपको जीरा और सिनामन का पानी पीना है। अब ये जीरा और सिनामन का पानी क्या हेल्प करेगा, ये आपके वेट लॉस में हेल्प करेगा, आपके PCOD का जो सिम्टम्स है जैसे हेयर फॉल है, स्किन में जो जो सिम्टम्स आते हैं या फिर आपके अंदर इंसुलिन रेजिस्टेंस के जो सिम्टम है वो सारे सिम्टम को ठीक करेगा। और यदि ओव्यूलेशन नहीं हो रहा है तो ओव्यूलेशन की प्रोसेस को भी वो हेल्प करेगा। तो जीरा और सिनामन का पानी किस तरह से पीना है, रात में एक गिलास पानी लेना है, उसके अंदर एक चम्मच जीरा और एक पिंच सिनामन डाल देना है। सुबह में वो पानी को उबालना है, छानना है, आधा नींबू डाल के वो पी जाना है। सुबह में जीरा और सिनामन का पानी लेना है। दूसरा, diet में आप सब कुछ खा सकते हैं, राइस भी खा सकते हैं, दूध भी पी सकते हैं और वहाँ पर दाल चावल सब्जी रोटी सब खा सकते हैं, लेकिन आपको जंक फूड अवॉइड करना है, बहुत ही ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड अवॉइड करना है, मैदा वाली चीज़ें आपको अवॉइड करनी है। बाकी घर पे बनी दाल चावल सब्जी रोटी अंडा और नॉनवेज भी खा सकते हैं। जो यदि नॉनवेज आप खा रहे हो और प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा स्पाइसेस और मसाले उसमें कम डालने हैं, बाकी आप नॉनवेज भी खा सकते हैं। दूसरा स्टेप आता है exercise. exercise में आप कौन-कौन सी exercise करेंगे, क्योंकि यदि आप वर्किंग है, आपको टाइम नहीं मिलता exercise करने का, तो यदि मैं सात या आठ exercise आपको बताऊंगी उसमें से आप एक भी नहीं कर पाएंगे। इजी वे में हम जाएंगे तो रात में टाइम सबके पास होता है, रात में खाने के बाद आपको आधे घंटे से लेकर 45 मिनट तक की फास्ट वॉकिंग कर लेनी है। और सुबह में उठते ही आपको 10 सूर्य नमस्कार करने, धीरे धीरे पहले 5 कीजिए, फिर 10 करना, फिर 15 करना, फिर 20 करना, जितना आपसे हो पाए उतने सूर्य नमस्कार आपको कर लेने हैं। सूर्य नमस्कार एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर सारे आसन आ जाते हैं, तो यदि आप सिर्फ और सिर्फ सूर्य नमस्कार करते हैं तो आपका काम चल जाएगा। और 5 मिनट के लिए आपको अनुलोम विलोम और कपालभाति कर लेनी है। और यदि टाइम मिलता है तो आप अपनी दूसरी exercise कर सकते हैं, लेकिन आप इतना ही करेंगे तो इनफ है, वहाँ पर आपकी PCOD को रिवर्स बैक करने में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। और तीसरा स्टेप आता है supplement, और उसके लिए हम आपको suggest कर रहे हैं Carmesi का PCOS balance. अब Carmesi का PCOS balance हम आपको क्यों suggest कर रहे हैं, क्योंकि 100% नेचुरल है, 100% प्लांट बेस्ड है और इसके अंदर सारे आयुर्वेदिक तत्व है जो आपको आपकी PCOD को फाइट करने में, यदि प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो ओव्यूलेशन इंडक्शन में हेल्प करेगी, आपके हार्मोन को बैलेंस करेगी, पीरियड को रेगुलर करेगी, स्किन के सिम्टम को ठीक करेगी। क्योंकि इसके अंदर है शतावरी, अशोका बार्क, ग्रास्पबेरी, केनबेरी, पुनर्नवा, गोखरू एंड मायोइनोसिटॉल। अब इसमें जो शतावरी है वो क्या काम करेगी, वो आपके हार्मोन को बैलेंस करेगी और आपके पीरियड को रेगुलर करने में हेल्प करेगी। इसके अंदर जो अशोका है वो आपके पीरियड को रेगुलर करने में हेल्प करेगा, प्लस आपके जो स्किन सिम्टम है जैसे आपको अनवांटेड हेयर आ जाते हैं, आपको पिंपल की दिक्कत हो जाती है, आपको झाइयाँ निकल आती है, अनइवन स्किन टोन हो जाते हैं, उसको ठीक करने में आपको हेल्प करती है। इसके अंदर जो ग्रेसबेरी और क्रेनबेरी है वो क्या हेल्प करेगी, वो आपकी फर्टिलिटी को बूस्ट करेगी, ओव्यूलेशन की प्रोसेस को हेल्प करेगी, बूस्ट करेगी। आपके अंदर फॉलिकल का ग्रोथ यदि नहीं हो रहा है या अंडा अच्छे से बन नहीं रहा है तो वो वहाँ पर ओव्यूलेशन की प्रोसेस को फास्टन अप करेगा और वहाँ पर ओव्यूलेशन अच्छे से होगा तो प्रेगनेंसी प्लान करे तो प्रेगनेंसी भी अच्छे से रुक जाएगी और आपके पीरियड को रेगुलर करने में भी आपकी हेल्प करता है। इसके अंदर जो पुनर्नवा है वो क्या हेल्प करेगा, वो आपके इंसुलिन रेजिस्टेंस को इम्प्रूव करेगा और आपके PCOS के जो सिम्टम्स है उसको रिवर्स बैक टू नॉर्मल लाने में हेल्प कर देगा। गोखरू है वो आपके, आपके अंदर ओव्यूलेशन की प्रोसेस को बूस्ट करेगा, प्लस आपके पीरियड को रेगुलर करने में हेल्प करेगा। मायोइनोसिटोल है वो इंसुलिन सेंसिटिविटी इंक्रीज करता है और आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल को रेगुलर करने में हेल्प करता है। तो इसके अंदर जितने भी प्रोडक्ट मैंने बताए वो सारे प्रोडक्ट हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। दूसरे इसके फायदे हैं कि सोय फ्री है, ग्लूटेन फ्री है, नॉन जीएमओ है, इसके अंदर कोई भी शुगर एडेड नहीं है, प्रिजर्वेटिव्स नहीं है और ये हंड्रेड परसेंट वेगान प्रोडक्ट है। यदि आप इसको लेना चाहते हैं तो आपको किस तरह से लेनी चाहिए, आपको डेली सुबह में 10 बजे के आसपास एक गिलास पानी लेना है, उसके अंदर एक चम्मच ये पाउडर डाल देना है, अच्छे से मिक्स करके पी जाना है। यदि आप भी Carmesi का PCOS balance ऑर्डर करना चाहते हैं तो उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दी है, आप वहां से ऑर्डर कर सकते हैं। दूसरी एक गुड न्यूज़ ये है कि यहाँ पर Carmesi का Women's Day स्पेशल सेल चल रहा है, तो Carmesi के सारे प्रोडक्ट के ऊपर 50% ऑफ मिल रहा है और उसमें भी यदि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया coupon code PRIYANKA10 आप इस्तेमाल करेंगे तो 10% एक्स्ट्रा बेनिफिट वहां पर आपको मिल जाएगा। तो आज ही आप Carmesi का PCOS balance ऑर्डर कर सकते हैं और अपने PCOS को रिवर्स बैक टू नॉर्मल कर सकते हैं। और यदि PCOD है, प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं, प्रेगनेंसी रुक नहीं रही है, तो उसके लिए होम्योपैथिक मेडिसिन भी आप ले सकते हैं। आपके स्पेसिफिक सिम्टम के अनुसार स्पेसिफिक दवाई हम प्रिस्क्राइब करते हैं, आराम से आपकी प्रेगनेंसी भी रुक जाती है। तो उसके लिए यदि आप होम्योपैथिक मेडिसिन लेना चाहते हैं तो हमारी Telephonic appointment भी आप बुक करा सकते हैं। Telephonic appointment book कराने की सारी डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहाँ पे Whatsapp नंबर दिया है, वहाँ पे उतना ही कहना मुझे अपॉइंटमेंट चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। इसमें कुछ क्वेरी है, कुछ कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं या फिर हम Instagram पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए फ्रेंड, फिर से मिलेंगे नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय।